सब्सक्राइब कीजिए LEARNINGPHARMACY चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट फार्मेसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। फ्रेंड्स, आपको इस चैनल पे सारे ही pharma job updates, pharma tutorials, pharmacy MCQ, pharma government exam preparation and pharmacy career advice सभी कुछ मिलता है आपको एक ही चैनल पे। तो सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को, सपोर्ट करें हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एंड शेयर करें वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सारी इन्फॉर्मेशन जो कि फार्मेसी रिलेटेड है वो पहुंच पाए। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का सेशन। सो देखिए बच्चों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे DPEE यानी diploma in pharmacy exit exam 2022 की फुल डिटेल। एंड तक देखना है आपको इस वीडियो में, सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, किस तरह से आप इजीली पास कर सकते हैं अपना exit exam, सारे ही डिटेल हम आपको अच्छे से बताएंगे। तो देखिए क्या क्या टॉपिक कवर करेंगे हम इस वीडियो में। सबसे पहले हम बताएंगे First Exam date जो आई है नवंबर 2022 में, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर किसको देना होगा ये एग्ज़ाम, बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन है, डाउट है बहुत अभी तक, तो वो क्लियर करेंगे हम। एग्ज़ाम का पैटर्न क्या क्या होगा, एग्ज़ाम का सिलेबस क्या होगा, Passing Marks कितने होंगे, कितने मार्क्स आपको चाहिए एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए, और सबसे इंपॉर्टेंट किस तरह से आप प्रिपेयर करें इस एग्ज़ाम के लिए, क्या पढ़ना है आपको, क्या नहीं पढ़ना है आपको, किस तरह से तैयारी करनी है ईजिली पास करने के इस एग्ज़ाम को, वो सब हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। बिल्कुल भी घबराना नहीं है आपको, ये exit exam जो है आपकी नॉलेज उसको बढ़ाने के लिए ही किया जा रहा है, तो सारी ही चीज़ें हम डिस्कस करेंगे अपने इस वीडियो में। अब देखिए First Exam जो होगा इसका diploma in pharmacy वो है, देखिए 18 अगस्त को सर्कुलर निकाला था पीसीआई ने, तो उसमें बताया कि ये इसका जो First Exam है यहाँ बताया गया आपको, देखिए होगा नव will be held in November 2022। अब ये कब किस डेट को होता है नवंबर के, वो अपडेट करेंगे ये अपनी वेबसाइट पे, जैसे ही अपडेट करेंगे हम आपको बताएंगे इसके बारे में। तो आपके पास अभी पूरे 2 मंथ हैं इसके, इसके लिए प्रिपेयर करने के लिए, किस तरह से प्रिपेयर करना है वो अभी हम आपको बताते हैं वीडियो में। ना देखिए एग्ज़ाम किस किस को देना होगा अच्छे से क्लियर करने की कोशिश करेंगे, करेंगे हम आपको। देखिए सबसे पहले क्या है, देखिए जो स्टूडेंट जो diploma in pharmacy पास करेंगे आने वाले समय में, यानी फ्यूचर में जितने भी diploma in pharmacy pass out student होंगे उनको क्या होगा, अपना D pharmacy exit exam pass किया हुआ सर्टिफिकेट प्लस अपना ट्रेनिंग सर्टिफिकेट जो आप करते हैं ट्रेनिंग हॉस्पिटल में या किसी क्लिनिक में जमा करेंगे फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया, किसी भी स्टेट फार्मेसी काउंसिल में, तभी आपको रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट माना जाएगा, अदरवाइज आपका रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन जो है वो नहीं किया जाएगा। तो उन सभी स्टूडेंट को देना होगा जो कि diploma in pharmacy करते हैं, करेंगे आने वाले फ्यूचर में। फिर क्या है, जो स्टूडेंट जो diploma in pharmacy इस साल पास हुए हैं, यानी 2022 में जो जितने भी बच्चे जो हैं पास हुए हैं, कभी भी आपका जब भी आपका एग्जाम हुआ है अप्रैल से मई के बीच में एग्जाम होते हैं, तो इस साल अगर आप पास हुए हैं diploma in pharmacy 2022 में तो आपको देना होगा ये exit exam.
और क्या है देखिए, स्टूडेंट जो 2021-22 में जिनका diploma in pharmacy second year था, तो देखिए अलग अलग तरीके से आपको समझा है सेम ही पॉइंट को। तो जिनका सेकेंड ईयर है देखिए किस में 2022 में जो सेकेंड ईयर में है देखिए उनको भी देना पड़ेगा diploma in pharmacy exit exam जब भी वो पास कर जाते हैं अपना ये diploma in pharmacy second year. किसको नहीं देना होगा एग्ज़ाम, तो जो स्टूडेंट जिनका 2020-21 में जिनका D.Pharmacy सेकेंड ईयर था वो बच गए इस एग्ज़ाम से, देखिए उनको नहीं देना होगा। 20-21 में जिनका सेकेंड ईयर था वो नहीं दे देंगे। बाकी ये सारे ही जितने भी बच्चे हैं तो देख लीजिए आप इसमें से किस कैटेगरी में आते हैं, देना होगा diploma in pharmacy exit exam उनको किस तरह से आप देंगे सब अच्छे से आपको बताते हैं। ना फिर देखिए Exam Pattern देखेंगे तो जैसे कि आप जानते हैं टोटल आठ सब्जेक्ट आएंगे आपके D P D P E E exit exam में, diploma in pharmacy exit exam में, जिसमें सबसे मेन है देखिए फार्मास्यूटिक्स, फिर है pharmacology, pharmacognosy, pharmaceutical chemistry, biochemistry, hospital and clinical pharmacy, pharmaceutical jurisprudence and drug storage and business management. तो ये कुछ सब्जेक्ट जो है देखिए आपके फर्स्ट ईयर के हैं और कुछ सब्जेक्ट जो है वो सेकेंड ईयर के हैं। इन आठों सब्जेक्ट्स में से क्या होगा देखिए तीन पेपर इसके लिए जाएंगे, paper one, paper two and paper three. तो ये देखिए मान लीजिए कि आपका एग्ज़ाम जो है वो पंद्रह नवंबर को है, तो हो सकता है कि एक ही दिन में आपके तीनों पेपर ले लिए जाएं, यानी पंद्रह नवंबर को ही आपके तीनों पेपर ले लिए जाएं, या अलग अलग दिन पे मान लीजिए पंद्रह नवंबर, सोलह नवंबर एंड सत्रह नवंबर, तो ऐसे आपके तीनों पेपर लिए जाएँ। पेपर क्या देखिए मैक्सिमम मार्क्स होंगे हंड्रेड और टाइम आपको तीन घंटे का दिया जाएगा हर पेपर में, पेपर वन, पेपर टू या पेपर थ्री। अलग अलग सब्जेक्ट्स आपके होंगे, मान लीजिए पेपर वन में आपसे ये दो दो सब्जेक्ट्स पूछ लिए जा सकते हैं, पेपर टू में आपसे तीन सब्जेक्ट और पेपर थ्री में आपसे फिर से दो सब्जेक्ट। तो वो अभी इसका पैटर्न आया नहीं है किस तरह से पेपर लिए जाएंगे, बट इस ये देखिए यही होगा, तीन तरह के तीन पेपर होंगे आपके। इन तीनों ही पेपर में आपको क्या करना है देखिए क्या होगा क्राइटेरिया, मिनिमम Passing Marks जो है वो फिफ्टी हैं, मतलब टोटल मार्क्स अगर हंड्रेड हैं तो पचास परसेंट मार्क्स आपको तीनों ही पेपर में लाने होंगे, तभी आप क्या क्या होगा, तभी आप diploma in pharmacy exit exam clear माने जाएंगे। मान लीजिए ये जो आप, आपका पेपर वन है इसमें आपके ट्वेंटी मार्क्स आए, पेपर टू में आपके सेवेंटी आए एंड पेपर थ्री में आपके एट्टी मार्क्स आए, तो ये सेवेंटी और एट्टी का कोई मतलब नहीं रह जाएगा क्योंकि पेपर वन में आपके ट्वेंटी मार्क्स आए हैं, तो फिर आपको फिर से अपेयर होना होगा, जो नेक्स्ट सिक्स मंथ पे होगा उसमें फिर से अपेयर होना होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, तीनों ही पेपर में आपके पचास परसेंट मार्क्स आने चाहिए। ना फिर देखिए जैसे हम हमने आपको बताया दो बार होगा हर साल ये एग्ज़ाम। तो फर्स्ट सिक्स मंथ में जैसे हमने आपको बताया आपको paper one, paper two and paper three देना होगा।
अगर तीनों ही पेपर में आपके देखिए इंडिविजुअली मिनिमम Passing Marks आपके तीनों ही पेपर में 50-50 आ जाते हैं तो आप पास डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। आप DP exit exam, diploma in pharmacy exit exam pass कर चुके हैं, अब जाके आप अपने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर किसी वजह से पास नहीं हो पाते हैं आप इसमें, इसमें से किसी भी पेपर में 50% मार्क्स आपके नहीं आ पाते हैं, तो अगला जो नेक्स्ट जो 6 मंथ होंगे, जब भी इसकी डेट आएगी उसमें आप अपेयर होंगे, फिर से देंगे paper 1, paper 2 and paper 3 और फिर से आपको लाने होंगे मिनिमम Passing Marks 50% तीनों ही पेपर में इंडिविजुअली, फिर आपको पास कर दिया जाएगा। तो देखिए कोई भी घबराने वाली बात नहीं है, अगर आप पहली बार नहीं भी हो पाते तो आप, आप फिर से अपेयर कर सकते हैं, फिर से पास कर सकते हैं एग्ज़ाम को। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है किस तरह से प्रिपेयर करेंगे आप, किस तरह से आप इसकी तैयारी करेंगे जिससे आप आसानी से क्लियर कर सकें इसको। तो देखिए रिवाइज करना होगा अपने अपना आपको D.Pharmacy का सिलेबस। फिर क्या देखिए सिर्फ थ्योरी पढ़ने से नहीं होगा आपको, आपको क्योंकि आप जानते हैं कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे इसमें। और देखिए सिलेबस अगर हम देखें तो diploma in pharmacy first year से आपके 3 सब्जेक्ट्स आ रहे हैं, pharmaceutics, pharmacognosy and pharmaceutical chemistry, जबकि diploma in pharmacy second year से आपके कितने सारे सब्जेक्ट आ रहे हैं देखिए pharmacology, biochemistry, community pharmacy and management जिसको DSBM के नाम से जाना जाता था पहले, hospital and clinical pharmacy and pharmacy law and ethics जिसको ज्यूरिस्प्रूडेंस के नाम से जानते थे पहले। तो ये सारा ही सिलेबस आपका आ रहा है। इससे रिलेटेड देखिए बहुत सारी वीडियोस हैं हमारे चैनल पे MCQ की जो हमने अपलोड की हैं अपने चैनल पे, first year and second year दोनों की ही, किस तरह से आप देख सकते हैं सारी ही वीडियोज़ को। आप अगर उन सारी वीडियो से अपने रिवीजन करेंगे तो बहुत सारी नॉलेज आपको मिलेगी, आप, आप आराम से अपना diploma in pharmacy exit exam clear कर सकते हैं। तो अभी हम दिखाते हैं कहाँ जाके आप उन वीडियोस को देखेंगे। तो बच्चों देखिए हमारे चैनल पे DPEE exit exam की ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है। अलग-अलग देखिए इसमें MCQ दिए गए हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स के, फार्माकोलॉजी, फार्माकोग्नोसी, ये सारे ही अगर आप प्रिपेयर करते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। और भी बहुत सारे एडिशन करेंगे हम इस प्लेलिस्ट में, और भी वीडियोस ऐड करते रहेंगे, तो इसको आप लर्न करते रहें, सारी ही वीडियोज़ को देखें एक करके, आपको नॉलेज मिलेगी कि किस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। देखिए फिर हमारे चैनल पे ये फर्स्ट ईयर के MCQs की प्लेलिस्ट है। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे जो फर्स्ट ईयर पहले फर्स्ट और सेकंड के नाम से आता था फार्मास्यूटिक्स, बट अब एक ही फार्मास्यूटिक्स है, तो सारी ही वीडियोस आप अच्छे से देख सकते हैं। देखिए एक एक वीडियो बहुत सारे MCQs आपको मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए, अच्छे से हमने एक्सप्लेन किया है उसमें बहुत सारे पॉइंट्स, तो वहाँ से जाके आप लर्न करिए। ये सारी ही प्लेलिस्ट में से देखिए आपको किस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं MCQ में।
और इसी तरह से देखिए diploma in pharmacy second year के साथ बहुत सारे सब्जेक्ट्स की प्लेलिस्ट हमने बनाई है अपने चैनल पे। इन सभी का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, यहाँ आई बटन पे दे दे देंगे, वहाँ पर क्लिक करके आप सारे ही एमसीक्यूज़ तक को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए अपनी अभी से आप। First Exam जो होगा, देखिए फर्स्ट जो आपका exit exam लिया जाएगा वो ईजी होगा। जैसे जैसे आप टाइम इसका बीतता जाएगा एग्ज़ाम जो है वो मुश्किल होते जाएंगे, तो कोशिश करिए कि पहली बार में आप क्लियर कर लें। आप सारे ही एमसीक्यू अगर प्रैक्टिस करते हैं तो आप आसानी से ये exit exam को क्लियर कर सकते हैं। कोई भी डाउट है अगर आपको तो कमेंट सेक्शन में आपसे ज़रूर पूछें किसी भी टॉपिक से रिलेटेड। सो I hope आपको समझ आई होगी ये वीडियो के थ्रू किस तरह से आपको प्रिपेयर करना है अपने exit exam के लिए। ये हमारे कुछ रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों LEARNINGPHARMACY पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।